आज मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में जमकर पोलिंग हुई है और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में आज जो पोलिंग हुआ है, इससे हमको एक इत्तला आती है कि वहां पर दोनों जगह Congress जीत रही है। Congress की लड़ाई जनता के लिए, जनता के साथ में हम केसीआर से लड़ रहे हैं, बीजेपी से लड़ रहे हैं और चंद लोग उनके जो दोस्त लोग हैं उनसे भी हम लड़ रहे हैं। ये चंद लोग ऐसे होते हैं सामने आते हैं, चंद लोग ऐसे होते हैं जो पीछे से लड़ते हैं, लेकिन हम Congress पार्टी वाले हमेशा सामने से लड़ने वाले लोग हैं, छिपके कभी नहीं लड़ते। कहीं भाजपा तेलंगाना में तो रेस में नहीं है, वो कहीं दिखता नहीं, लेकिन यहाँ के केसीआर सरकार को वो अंदरूनी सपोर्ट कर रहे हैं। इसका मतलब ये हो गया कि बीजेपी और केसीआर मिलकर तेलंगाना में लड़ रहे हैं और साथ ही साथ और भी उनके एक साथी केसीआर को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसके ऊपर आप जान सकते हैं कि Congress को हराने के लिए कितनी साजिश चल रही है और ये साजिश करने से हमारे Congress के लोग डरने वाले नहीं हैं। Congress के लोग मजबूत हैं और हम लड़ाई करते करते इस देश को आजादी दिलाई है। लड़ाई करते करते इस देश में लोकतंत्र की स्थापना की है। लड़ाई करते करते इस देश में संविधान हमने बनाया है।
पंडित जवाहरलाल नेहरू जी और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर, इन्होंने मिलकर देश को एक बहुत बड़ा संविधान दिया है। उस संविधान के वजह से हम सब लोग आज वोटिंग पावर हासिल करके लोकतंत्र में हैं, लेकिन इसका फायदा दूसरे लोग उठाते हैं। उठाकर वो ये कहते हैं कि नेहरू जी ने क्या किया, डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को Congress वालों ने अपमान किया, ऐसी बातें आरएसएस और बीजेपी वाले बोलते हैं। बाबा साहब अंबेडकर को कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का चेयरमैन बनाकर हमारे सारे भविष्य लिखने का हाथ उनके हाथ में दिया है। इसी के वजह से सभी लोगों को आज ये वोटिंग का पावर है। या क्या केसीआर नहीं दिए, ये मोदी नहीं दिए, ये शाह नहीं दिए, ये पंडित जवाहरलाल नेहरू जी और डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की देन है। इसीलिए हमको कहना कि Congress वाले क्या किए, मैं बताने मैं बताने को अगर ठहरा तो बहुत समय लगेगा, तो इसलिए मैं ज़्यादा आपका वक्त नहीं लेता, क्योंकि इस मैदान में आप कम से कम अब चार घंटे से बैठे हैं, तो आपको मैं इसके बारे में ज़्यादा न कहते हुए मैं एक असली बात आपको कहूँगा। ये जो बीआरएस और आरएसएस और बीजेपी, इनका सीक्रेट अलायंस है। अगर आप इन लोगों को वोट देंगे, अपने आप गुलामी की तरफ जाएंगे। अगर Congress को वोट देंगे, गरीबों का राज आएगा। इंदिरा गांधी जी ने जो लाया था गरीबों के लिए, बड़े बड़े कारखाने जो बनाए थे हम, ये सब Congress के जमाने में हुई थी और उसका रक्षण भी हम कर सकते हैं। मेरे को बताओ, केसीआर से कितने साल हो गए? नाइन एंड हाफ, साढ़े नौ साल में आप कौन से बड़े फैक्ट्री यहां लाए बोलो? जो जवाहरलाल नेहरू लाए थे पहले के प्रधानमंत्री, वही हमारे तेलंगाना में, हैदराबाद में, आंध्रा में सब तरफ है। कोई एक बड़ी फैक्ट्री सेंट्रल से लाए, उनके साथ आपकी दोस्ती है, और वो भी अब दस साल हो गए।
मोदी जी को भी। उनके दस साल, इनके साढ़े नौ साल, भाई दोनों मिलके हम डबल इंजन के ऐसा काम कर रहे हैं, ऐसा कहते हैं इनडायरेक्टली, लेकिन तेलंगाना को कुछ फायदा नहीं हुआ। तेलंगाना बनाने के लिए भी कौन कोशिश किए? तेलंगाना बनाने के लिए यहां तेलंगाना की जनता कोशिश की, उन्होंने अपना जान खोया मां, और हर जगह उन्होंने अपना इस जो एजिटेशन में भाग लिया और उसके वजह से तेलंगाना आपको मिला। और देने वाले कौन? श्रीमती सोनिया गांधी जी, जो हमारी नेता है, उन्होंने खुद तेलंगाना को सेपरेट करके तेलंगाना राज्य बनवाया है। आपका क्या है इसमें? मैं वो करा, ये करा, सत्याग्रह करा, वो ऐसे बहुत से लोग भी सत्याग्रह करते हैं अपने अपने, लेकिन दिया कौन, किया कौन? और यहाँ के यहाँ बैठे सो लोग क्या तेलंगाना के लिए एजिटेशन नहीं किए? क्या एक ही घर के लोग किए? कौन किया आप बोलिए? Congress की ना? तो ये सोनिया गांधी जी, इंदिरा गांधी जी तो पहले से ही गरीबों के तरफ उनका रुख है और गरीबों के लिए ही उन्होंने काम किया। इंदिरा माँ गरीबों को जागृति दी, इसीलिए तो गरीब लोग आज अपना हकूक जताने के लिए तैयार हो गए हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर बहुत लोग हैं भी, ए बी सी टीम कुछ है। अब हनुमंत राव ये बोल रहे थे हमारे रेड्डी साहब कि यहाँ इतने लोग हैं, इतने लोग सपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे को, ये कह रहे थे, तो मुझे ऐसा मालूम हुआ भाई अंदर से अंदर सिर्फ Congress को हराने के लिए, सिर्फ Congress पार्टी को सत्ता में आने से रोकने के लिए ये सब लोग कोशिश कर रहे हैं। लेकिन Congress को रोकने वाले, सत्ता से दूर रखने की कोशिश करने वाले लोग, आप कभी भी यशस्वी नहीं होगे। Congress जरूर सत्ता में आएगी, Congress पार्टी की गवर्नमेंट होगी और हमारे लोग इस मंच पे बैठे हुए उसको लाने में सब समर्थ है। मोदी साहब हर जगह Congress के लोगों के ऊपर सीबीआई की धात डालते हैं, इनकम टैक्स वालों का धात डालते हैं और ईडी का उपयोग करते हैं। जो कानून है वो कानून का उपयोग करके Congress पार्टी के कार्यकर्ताओं को, लीडरों को ये डिमोरलाइज करते हैं, उनको कमजोर करने की कोशिश करते हैं। तो मैं पूछता हूं, या बीआरएस पार्टी के लोग घपला किए, दिल्ली में जो केजरीवाल की सरकार थी उनसे साठगांठ करके जो घपला हुआ वो क्यों उनके ध्यान में नहीं आ रहा मोदी जी के? मैं पूछता हूं, क्यों मोदी जी इधर ध्यान नहीं दे रहे? तुम्हारे बहुत बड़ा इरिगेशन डैम कलेश्वरम, कालेश्वरम, इतना बड़ा डैम जिसमें लाखों रुपए का घोटाला, करोड़ों रुपए का घोटाला, तो आप, आपको नहीं दिख रहे हो, सिर्फ Congress वाले ही दिख रहे हैं। और बड़े-बड़े जो भी स्कीम्स गरीबों के नाम से लाए वो सब में घपला। अरे पानी में घपला, इरिगेशन में घपला, और गरीबों को जो देने वाला वेलफेयर स्कीम में घपला, हर जगह घपला। लेकिन वो लोग समझते नहीं। अगर मोदी ये अगर जानते हैं कि इसमें सब भ्रष्टाचार है, इसमें रिश्वतखोरी है, तो क्यों नहीं पकड़ रहे? मैं पूछता हूं, वो क्यों नहीं उनको जेल में नहीं डाल रहे? क्यों उनके ऊपर एफआईआर नहीं हो रहे? नहीं, इसलिए कि उनको साथ में रह के हमको हराना है। अरे भाई, आप कितनी भी कोशिश करो हराने की, जनता हमको हारने नहीं देंगी। जब तक आपका आशीर्वाद हम पर है, Congress का, Congress पार्टी कभी हारेगी नहीं।